नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Microsoft Edge के बारे में। किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? Microsoft Edge के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो कि आपको पता है कि Microsoft Edge तब आया 2010 में, सॉरी दो हज़ार, अ, 2010 जब आया हमारा माइक्रोसॉफ्ट ओएस, जब 2010 आया, 2010 नहीं 10 आया जब, तब से हमारा माइक्रोसॉफ्ट यूज हो रहा है, तब से यूज हो रहा है Microsoft Edge, हो रहा है ना। तो हम बताते हैं आपको पूरी डिटेल। तो मैं ratnakar upadhyay, आप देख रहे हैं unique online guru चैनल। हम कुछ चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Microsoft Edge के बारे में। किसके बारे में? हम लोग Microsoft Edge के बारे में पढ़ते हैं। तो Microsoft Edge क्या होता है, इसकी पूरी डिटेल्स हम आपको देते हैं। Microsoft Edge अगर हमें डाउनलोड करना है तो इसकी वेबसाइट बनी हुई है, इसकी वेबसाइट बनी हुई है जिसका नाम है W W W dot Microsoft dot com. Microsoft dot com बहुत बड़ी कंपनी है, ये आपको पता है। इसके मालिक वर्ल्ड के सबसे अमीर आदमी हैं, अभी भी हैं। तो आपको इतनी बात समझ में, वेबसाइट हमारा क्या है, W W W dot Microsoft dot com. इसका डेवलपर कौन? अब इतनी बड़ी कंपनी है तो आपको इतना तो कॉमन सेंस होना ही चाहिए कि इसका जो डेवलपर होगा वो माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन ही है। क्या है? माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन ही है और कोई नहीं है। इतनी बड़ी कंपनी है तो माइक्रोसॉफ्ट जैसे क्रिएशन करती रहती है, छोटे-छोटे काम ये करती रहती है। अगर मैं बात करूं इसकी स्टेबल डेट की, किसकी इनिशियल डेट की अगर मैं बात करूं, तो आप लोगों को पता है कि हमारा जब विंडो, अ, 10 आया तो आया। मैं इसके इन-, अ, स्टेबल रिलीज की बात करूं, अगर किसकी बात करूं, स्टेबल रिलीज की बात करूं अगर, तो रिल-, ये क्या हुआ, ये आप लोगों को पता है जब हमारा विंडो 10 आया तो विंडो 10 के साथ ही साथ हमारा क्या आया, Microsoft Edge आया, तब से ये यूज हो रहा है। अगर छोटी सी बात इसमें और करूं, इसमें कौन सी प्रोग्रामिंग यूज हुई, क्या बात करूं, इसमें कौन सी प्रोग्रामिंग यूज हुई, तो इसमें सी यूज हुआ था और सी प्लस प्लस यूज हुआ था। यानी दो सॉफ्टवेयर यूज करके, दो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ऐड करके ये पूरी इतनी बड़ी कंपनी, पूरा इतना बड़ा Microsoft Edge जैसा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सिस्टम सॉफ्टवेयर हम लोगों का मेंटेन होता है और चलता है। ये ग्राफिकल होता है, इसमें आप पिक्चर, म्यूजिक, वीडियोस, अ, कोई भी मल्टीमीडिया यूज कर सकते हैं दोस्तों। बाकी आप लोगों को पता होगा, इसकी इंफॉर्मेशन सारी होगी, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो लाइक या सब्सक्राइब जरूर करेंगे। हम आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद है। आप लोगों को कोई सुझाव देना है तो आप लोग कमेंट हम जरूर करिए, बाकी हम लोग कमेंट का आंसर जरूर देंगे दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।